Good morning class seven. This will be your seventh lecture practice two point four. बेटा प्रैक्टिस 2.4 में हम लोगों को बेसिकली नंबर्स का रेसिप्रोकल के बारे में जानना है जिसे हम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी कहते हैं किसी भी नंबर का। तो रेसिप्रोकल क्या होता है? रेसिप्रोकल होता है बेटा किसी भी नंबर का ऑपोजिट साइड यानी कि अगर जैसे टू अपॉन थ्री है टू अपॉन थ्री है तो यहाँ न्यूमरेटर आपका टू है और डिनोमिनेटर थ्री है। इसी को अगर हम थ्री अपॉन टू लिख दें, यानी न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर बना दें तो ये आपका पहले वाले का हो जाएगा रेसिप्रोकल, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। और इसकी पहचान ये होती है कि जब आप किसी भी नंबर को उसके रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई करो तो आंसर हमेशा वन आता है। अगर हम इसको मल्टीप्लाई करें तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा वन टाइम्स, तो आपका आंसर क्या आएगा वन। तो अगर किसी भी नंबर को किसी से मल्टीप्लाई करने पर आंसर वन आ रहा है, इसका मतलब कि वो दोनों नंबर एक दूसरे के रेसिप्रोकल्स हैं। अभी रेसिप्रोकल के जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो ये है, सबसे पहली प्रॉपर्टी ये है कि वन अकेला ऐसा नंबर है जिसका रेसिप्रोकल वन खुद ही होता है, ठीक है। जो ज़ीरो है, ज़ीरो का कोई रेसिप्रोकल नहीं होता है, क्योंकि अगर आप ज़ीरो का, ज़ीरो को हम ज़ीरो अपॉन वन लिख सकते हैं, इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो वन अपॉन ज़ीरो, लेकिन ज़ीरो को अगर आप डिवाइड में ले आओगे डिनोमिनेटर में तो ये वैल्यू तो अभी तक डिफाइन ही नहीं की गई है, तो इसीलिए ज़ीरो का कोई भी रेसिप्रोकल नहीं होता है, ठीक है। आगे जो भी कुछ है वो हम लोग एक्सरसाइज के बेसिस पर करेंगे। आते हैं हम लोग अपनी प्रैक्टिस 2.4 पर। देखिए बेटा, प्रैक्टिस 2.4 में फर्स्ट पार्ट में आपको फिलअप करने को बोला गया है, ठीक है, तो ये हम लोग बुक में ही कर लेते हैं। तो फर्स्ट पार्ट में बोला गया है कि एक नंबर को हमने मल्टीप्लाई किया थ्री अपॉन एट से और आंसर वन आया। अभी अभी मैंने बताया कि आंसर मल्टीप्लिकेशन में वन तभी आता है जब आप किसी भी नंबर को उसके रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई करो। अगर ये थ्री अपॉन एट है तो इसका मतलब यहाँ जो होगा वो जस्ट इसका ऑपोजिट होगा, यानी कि eight upon three. Second part में एक नंबर को हमने किसी से मल्टीप्लाई किया और आंसर वन आ रहा है, तो किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई किसी से मल्टीप्लाई करने पर आंसर वन तभी आता है जब हम उसको उसके रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि टू अपॉन नाइन का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, नाइन अपॉन टू। अब यहाँ पर भी ऐसे ही दिया है, बट यहाँ पर क्या किया है, इस, ये पहले मिक्स्ड में है तो मिक्स्ड से हम डायरेक्ट नहीं बता सकते हैं कि इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, तो हमें पहले इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करना होगा। तो ये आप नोटबुक में सॉल्व करेंगे, मैं यहीं पर बता देती हूँ। तो सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट, तो नीचे तो फोर ही रहेगा, and twenty eight plus three is thirty one, तो ये हो जाएगा थर्टी वन। तो थर्टी वन अपॉन फोर को जब आप मल्टीप्लाई करोगे किसी से तो वन तब आएगा जब जिससे आप मल्टीप्लाई कर रहे हो वो इसका रेसिप्रोकल हो, यानी कि ये हो जाएगा फोर अपॉन थर्टी वन, ठीक है। इसे हमें मिक्स्ड में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स्ड में कन्वर्ट नहीं किया जाता है, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू में सिंपली इनके रेसिप्रोकल्स पूछे गए हैं, तो वो हम लोग देखते हैं।
देखिए बेटा, इसका फ़र्स्ट पार्ट देख लीजिए। यहाँ पर आपको ट्वेंटी फाइव का रेसिप्रोकल करना है। तो ट्वेंटी फाइव को हम लोग ट्वेंटी फाइव अपॉन वन लिख सकते हैं। रेसिप्रोकल में क्या होता है? जस्ट उल्टा हो जाता है मतलब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर न्यूमरेटर तो ट्वेंटी फाइव अपॉन वन किसमें कन्वर्ट का हो जाएगा? वन अपॉन ट्वेंटी फाइव में। तो ट्वेंटी फाइव का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? वन अपॉन ट्वेंटी फाइव इसका एक थर्ड पार्ट और देख लीजिए। ये आपका मिक्स्ड फ्रैक्शन है। तो मिक्स्ड से सबसे पहले तो हम इसे इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे। तो इम्प्रॉपर के लिए डिनोमिनेटर सेम रहेगा। न्यूमरेटर में eleven into three is thirty three thirty three plus nine forty two तो फोर्टी टू अपॉन इलेवन आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। इसका रेसिप्रोकल न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में, यानी इलेवन अपॉन फोर्टी टू और रेसिप्रोकल को ही हम लोग मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी कहते हैं। अब इसका जो सेकेंड पार्ट है, वो आप लोग अपने होमवर्क में करेंगे। ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में बेटा आपसे डिवाइड करने के लिए बोला गया, जिसमें आपके नाइन पार्ट्स हैं। नाइन में से दो मैं आपको बता देती हूँ, बाकी के आप खुद करेंगे। ठीक है? देखिए बेटा, अभी इसका जो फ़र्स्ट पार्ट है फ़र्स्ट पार्ट में दिया है eighteen is divided by three upon eight तो एटीन को हमें डिवाइड करना है थ्री अपॉन एट से। तो एटीन को बेटा हम लिख सकते हैं एटीन अपॉन वन जब हम ऐसे डिवाइड करते हैं, देखिए बेटा, जब हम लोग डिवाइड को, जब हम लोग को डिवाइड सॉल्व करना होता है फ्रैक्शंस में तो हम लोग डिवाइड को कन्वर्ट कर देते हैं मल्टीप्लाई में। अच्छा ये हमारा डिविडेंड है और ये हमारा डिवाइजर है। तो जब हम लोग डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करते हैं तो जो हमारा डिवाइजर होता है, डिवाइजर का हम लोग लिख देते हैं रेसिप्रोकल। अगर हम डिवाइजर का रेसिप्रोकल कर दें तो हमारा जो डिवाइड है वो मल्टीप्लाई में कन्वर्ट हो जाता है। तो एटीन अपॉन वन को हमने मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा? थ्री अपॉन एट का एट अपॉन थ्री। तो eighteen upon one into three, eight upon three. तो ये हम लोग डिवाइड कैसे करते हैं? न्यूमरेटर में न्यूमरेटर्स का और डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर्स का। तो eighteen into eight upon one into three. अब हम जानते हैं कि एटीन हमारा थ्री से कैंसिल हो जाएगा तो एटीन को हम लोग कैंसिल कर देंगे कितने टाइम्स? सिक्स टाइम्स। तो six into eight forty eight और वन इंटू वन वन, वो हमें लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से इसका नाइन पार्ट और देख लीजिए बेटा। नाइन पार्ट में आपको बोला गया है five whole four by eleven is divided by one whole five by fifty five, four by fifty five. तो सबसे पहले तो हम इन मिक्स फ्रैक्शंस को इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ आपका डिवाइड जो डिनोमिनेटर है वो सेम रहेगा eleven eleven into five fifty five fifty five plus four fifty nine तो fifty nine upon eleven divided by fifty five का फिफ्टी फाइव ही रहेगा fifty five into one fifty five fifty five plus four fifty nine. अब हमें डिवाइड सॉल्व करना है तो हम क्या करेंगे, हम डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करेंगे। जब हम डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करेंगे तो बेटा न्यूमरेटर में न्यूमरेटर्स का मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर्स का, तो fifty nine into fifty five upon eleven into fifty nine, fifty nine से fifty nine cancel one times और इलेवन से fifty five cancel five times, तो आंसर आपका कितना आ जाएगा फाइव। ठीक है, अब आते हैं बेटा हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर पर। क्वेश्चन नंबर फोर में भी आपसे डिवाइड करने के लिए बोला गया है। क्वेश्चन नंबर फोर भी बेटा हमें बिल्कुल क्वेश्चन नंबर थ्री की तरह ही सॉल्व करना है, हमें डिवाइड ही करना है, बस यहाँ पर बाय दे दिया तो एक स्टेप और बढ़ जाएगा, हमें डिवाइड वाला साइन भी यहाँ पर शो करके दिखाना पड़ेगा। ठीक है तो इसका एक पार्ट मैं आपको करवा देती हूँ, बाकी के सेवन पार्ट्स आप लोग अपने होमवर्क में करेंगे, ठीक है। देखिए बेटा इसका एट्थ पार्ट देख लीजिए। एट्थ पार्ट में बोला गया है टेन, हमें डिवाइड करना है ten whole five by nine को three whole three by two by three से। तो सबसे पहले तो इन मिक्स फ्रैक्शंस को हम लोग कन्वर्ट करेंगे इम्प्रॉपर में, और बाई की जगह आ जाएगा डिवाइड का साइन। तो ten whole five by nine is divided by three whole two by three. तो इधर नाइन डिनोमिनेटर सेम रहेगा, nine into ten ninety, ninety plus five ninety five, ninety five upon nine, इधर divided by three into three nine, nine plus two eleven. तो यहाँ से डिवाइड का साइन हटकर किसका आएगा, मल्टीप्लाई का। जब मल्टीप्लाई आएगा तो इलेवन अपॉन थ्री बन जाएगा थ्री अपॉन इलेवन। तो ninety five into three upon nine into eleven. बेटा थ्री से नाइन कैंसिल हो जाएगा थ्री टाइम्स, तो नाइन्टी फाइव इंटू यहाँ पर ये वन टाइम्स जाएगा, तो ninety five into one ninety five और three into eleven thirty three. इसी तरीके से जो बेटा इसके रिमेनिंग पार्ट्स हैं वो आप लोग अपने होमवर्क में करेंगे, और जो इनके रिमेनिंग पार्ट्स हैं वन से लेकर नाइन तक सभी रिमेनिंग पार्ट्स आप लोग अपने होमवर्क में करेंगे। ठीक है, आपका लेक्चर यहीं पर फिनिश होता है। Okay, thank you class.